बच्चों, कैसे हैं आप सब। आज हम class 6 आपका जो Chapter 11 है algebra, इसके बारे में सीखेंगे। algebra क्या होता है ये सीखेंगे और एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे, ठीक है। इंट्रोडक्शन ऑफ algebra. अब आप समझो कि ये कोई बास्केट है और एक बास्केट में ये 5 फ्रूट्स रखे हुए हैं, ठीक है। और हर बास्केट में अगर 5 फ्रूट हैं तो एक बास्केट है तो उसमें आएंगे 5 फ्रूट, और अगर दो बास्केट हैं तो उसमें भी अगले में भी 5 फ्रूट रखे हुए हैं तो कितने हो जाएंगे, 5 इंटू टू हो जाएंगे। और 3 बास्केट हैं तो 5 फ्रूट इंटू 3 बास्केट कर देंगे। 4 बास्केट हैं तो 5 फ्रूट्स इंटू 4 बास्केट कर देंगे। इसी तरह से मान लीजिए कोई भी नंबर हो आपका 6 7 8 9 10, 10 है तो 5 इंटू 10 कर देंगे। इसी तरह से मान लीजिए एक्स बास्केट्स हैं, मतलब एक्स बास्केट नंबर फिक्स नहीं है, तो क्या करेंगे, एक्स इंटू ओ सॉरी इसको कर देंगे हम 5 into x, 5 into x. या बी बास्केट हैं तो इसके लिए क्या करेंगे, 5 इंटू बी। तो ये बी जो है एक वेरिएबल होता है और बी की वैल्यू 1 2 3 4 कुछ भी हो सकती है। यानी हमारा जो फार्मूला तैयार हो जाता है वो हो जाता है 5b। अगर बी की जगह पर हम 1 रखेंगे तो 5 फ्रूट्स आ जाएंगे, और यहाँ पे बी की जगह पे अगर हम 2 रखेंगे तो 5 इंटू टू यानी 10 फ्रूट्स आ जाएंगे, और बी की जगह पर 3 रखेंगे तो 5 इंटू थ्री फिफ्टीन फ्रूट्स आ जाएंगे, बी की जगह 4 रखेंगे तो 5 इंटू फोर ट्वेंटी फ्रूट्स आ जाएंगे। तो इसी तरह से हम एक वेरिएबल डिसाइड कर लेते हैं नंबर्स की जगह पर, जिससे कि एक हमारा फार्मूला जैसा बन जाता है। तो चलिए हम एक्सरसाइज को करते हैं, तो इससे आपको अच्छे से समझ में आएगा। अब यहाँ एक क्वेश्चन दे रखा है, find the rule which gives the number for matchsticks required to make the following matchsticks patterns, use a variable to write the rule. यहाँ पर किसी वेरिएबल का यूज करना है और हमें इसका रूल लिखना है। अब यहाँ पर सपोज आपको टी बनाना है तो एक मैचस्टिक ऐसी रखेंगे आप और एक मैचस्टिक आप ऐसी रख लेंगे, टी तैयार हो जाएगा। और अगर टी हमको दो बनानी है तो एक मैचस्टिक ऐसी और एक मैचस्टिक ऐसी, दो टी हो जाएंगी। तीन रखनी है तो एक ऐसी और एक मैचस्टिक ऐसी हो जाएगी। तो इस तरह से हम मैचस्टिक तैयार करके टी को हम बना सकते हैं। अब एक मैचस्टिक में कित-, अ, एक टी बनाने में, ये जो लेटर है टी बनाने में कितनी मैचस्टिक लग रही हैं, 2। कितनी लग रही हैं, 2। तो इसका जो रूल हो जाएगा रूल फॉर टी वो हो जाएगा टू लग रही है मैचस्टिक, तो टू इंटू कुछ भी नंबर आप मान सकते हो, X by Z A B C कुछ भी। तो टू एक्स लेना है तो टू एक्स ले लो, रूल हमारा तैयार हो, रूल तैयार हो जाएगा, यानी कि रूल फॉर टी हो जाएगा T equals to two X. इसी तरह से हम देखेंगे कि किसमें कितनी मैचस्टिक लग रही हैं और एक हम वहाँ पर वेरिएबल रख देंगे जिससे कि हमें एग्जैक्ट पता चल जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, a pattern for letter Z as Z. अगर हमको जेड बनाना है मैचस्टिक से तो देखो एक मैचस्टिक ऐसी रखी जाएगी, एक ऐसी रखी जाएगी और एक ऐसी रखी जाएगी, यानी थ्री थ्री मैचस्टिक्स में हमारा काम चल जाएगा। तो यहाँ पर क्या करना है हमको, इसका फॉर्मूला जो हो जाएगा वो थ्री मैचस्टिक इंटू एक्स रख सकते हो, बाई रख सकते हो, ए बी सी कुछ भी रख सकते हो। तो ऊपर एक्स लिया है, हम कुछ भी लिख सकते हैं, चलो बाई हम लिख दिया, तो इसका रूल थ्री बाई हो जाएगा। इसी तरह से हमको यू बनाना है तो यू का रूल क्या हो जाएगा, सोच के बताओ। यू में एक मैचस्टिक ये, ये और ये, तीन मैचस्टिक लग रही हैं, तो इसका रूल हो जाएगा थ्री इंटू यहाँ पे जेड रख लो, कुछ भी लेटर आप लिख सकते हो, लेटर आपकी मर्जी है, कुछ भी चूज कर सकते हो, ए बी सी डी। अब यहाँ पर वी में एक मैचस्टिक ऐसी और एक मैचस्टिक ऐसी लग रही है, तो यहाँ पर रूल हो जाएगा, कितनी मैचस्टिक लग रही है यहाँ पे, टू। एक्चुअली मैं ऊपर थोड़ा नंबर चेंज कर देता हूँ, ये जेड टू ज़्यादा लग रहा है, तो यहाँ पर इसको हम ए लिख दें, चलो थ्री ए लिख देते हैं, ठीक है, अब दिख रहा होगा सही। तो वी के लिए बी में टू मैचस्टिक है, टू इंटू बी लिख सकते हो, ये भी बना सकते हो या सी बना सकते हो, जो आपकी मर्जी है, कुछ भी लिख सकते हो। ये सारे हमारे ए बी सी बाई ये क्या है, ये हमारे वेरिएबल्स हैं, इनकी वैल्यू वन से लेके कुछ भी हो सकती है। इसी तरह से ई पैटर्न बनाना है तो ई के लिए हम एक मैचस्टिक ऐसी रखेंगे, दो तीन चार पाँच, फाइव मैचस्टिक्स यहाँ पर लग रही हैं, तो इसका फार्मूला हो जाएगा कितना, five into A B C D, कुछ भी लिख सकते हो, हम डी लिख दे रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। इसी तरह से रूल फॉर एस के लिए, एस में कितनी मैचस्टिक लग रही हैं, वन टू थ्री फोर और ये फाइव, यहाँ फाइव लग रही हैं, तो इसका भी फार्मूला हो जाएगा फाइव इंटू कुछ भी लिख सकते हो, A B C D E F G H, five F लिख दूँ, फाइव एफ लिख दिया हमने। इसी तरह से यहाँ पर rule for letter A, A में कितनी मैचस्टिक लग रही हैं इसको देखेंगे हम, तो देखते हैं ए में लग रही हैं वन टू थ्री फोर फाइव और ये सिक्स, ए में सिक्स लग रही हैं, तो इसका फार्मूला हो जाएगा सिक्स इंटू यहाँ पर जी लिख दे रहे हैं, ठीक है। तो ये वेरिएबल आप कुछ भी लिख सकते हो, बाकी ये देख लो जितनी मैचस्टिक है वही उसका सिंपल सा रूल बन जाता है। आई होप आपको इतना समझ आ गया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं।
यहाँ पर क्वेश्चन है, we already know how the rule for the pattern of letters L C E F. Some of the letters from question 1 given above give us the same rule as the given L. Which are these? Question number 1 में लेटर एल के जैसा सेम रूल किसका किसका हो सकता है? क्वेश्चन 1 में एल के जैसा रूल सेम किसका किसका हो सकता है? तो सबसे पहले हम देखेंगे कि एल का रूल क्या होगा। एल में 2 मैच स्टिक 1 और 2 लग रही हैं, तो एल का हो जाएगा 2 इंटू एक्स लिख सकते हो, है ना। तो 2 से मल्टीप्लाई किसमें किसमें हो रही है, हमें वो लेटर देखना है। चलिए हम पिछला वाला पेज आपको दिखाते हैं, देखिएगा। तो यहाँ पर एक लेटर 2 वाला यही आया है वी में, और एक ये टी में आया है। इनमें केवल 2 मैच स्टिक्स लग रही हैं, यानी वी एंड टी इसका आंसर हो जाएगा। तो इसका आंसर हम लिख देंगे यहाँ पर वी एंड टी। तो इसका आंसर हमने लिख दिया है T and V has same rule, rule as L because they required only 2 match sticks. तो सबका रूल क्या हो जाएगा, two A two B two C, कुछ भी आप एक्स्ट्रा लिख सकते हो, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर 3 बोल रहा है cadets are marching in a parade. कुछ कैडेट्स परेड में मार्च कर रहे हैं। There are 5 cadets in a row. एक रो में 5 कैडेट्स हैं। What is the rule which gives the number of cadets given the number of row, use N for the number of row. तो यहाँ पर ये बोल रहा है कि कोई, अ, कैडेट मार्च पास कर रहा है, उसमें 5 कैडेट्स हैं, 1 2 3 4 5 एक रो में, फिर 2 में भी 5 हैं इस तरह से, ठीक है, और 3 में भी 5 हैं, इस तरह से कई सारी रो हो सकती हैं, 1 रो 2 रो 3 रो, इस तरह से एन रो हैं। तो उसके लिए क्या रूल हो जाएगा, तो 1 के लिए 1 इंटू एन लगा लो, 2 के लिए 2 इंटू एन, 3 के लिए 3 इंटू एन, 4 के लिए 4 इंटू एन, है ना। तो यहाँ पर एन रो हैं, तो उसके लिए क्या करेंगे, एक रो में 5 कैडेट्स हैं तो एन रो में कितने हो जाएंगे, 5 इंटू एन, यानी cadets in N row equal to five N. तो एन रो में कितने एडिट हो जाए, कैडेट हो जाएंगे, तो 5 इंटू एन, यानी कि इसका आंसर फाइव एन हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से अगला क्वेश्चन करते हैं, if there are 50 mangoes in a box, एक बॉक्स में 50 मैंगो हैं, how will you write the total number of mangoes in terms of number of boxes, use V for the number of boxes. B box हैं और एक बॉक्स में 50 मैंगोज हैं, तो कितने मैंगोज हो जाएंगे, तो लिख दिया। तो total number of mangoes in B boxes हो जाएंगे फिफ्टी बी। ठीक है, यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि जो वेरिएबल यहाँ एक्चुअली दे रखा है बी, तो बी रखना था, नहीं तो अपने मन से कुछ भी रख सकते थे। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर फोर भी हो गया। अब अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में बोल रहा है the teachers distributed five pencils per student. एक टीचर ने हर बच्चे को फाइव पेंसिल्स दी हैं। Can you tell how many pencils are needed given number of students? Use S for the number of students. तो एक बच्चे को फाइव पेंसिल्स मिली हैं और एस स्टूडेंट हैं तो कितनी हो जाएंगी, इसके लिए लिख देते हैं। तो एस स्टूडेंट के लिए पेंसिल चाहिए होंगी फाइव एस। कितनी? फाइव एस, इसको फाइव एस लिख देंगे। ठीक है, फिर अगला क्वेश्चन है a bird flies one kilometre in one minute. एक मिनट में कोई चिड़िया एक किलोमीटर जाती है। Can you express the distance covered by the bird in terms of its flying time in minutes. इसको बताना है कि कोई चिड़िया जो है वो कितना डिस्टेंस कवर करेगी मिनट में। ठीक है, तो यहाँ पर टी फॉर मिनट्स के लिए यूज करेंगे, तो यहाँ पर सीधे सीधे हो जाएगा वन इंटू टी, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा distance covered by bird in T minutes equals to one into T लिख दो, या हम इसको केवल सिंपल टी भी लिख देंगे तो भी चलेगा, यही इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Radha is drawing a dot rangoli, a beautiful pattern of line joining dots with chalk powder. She has nine dots in a row. एक रो में नाइन डॉट्स हैं। How many dots will her rangoli have for R rows? R rows हैं तो कितने डॉट्स होंगे। फिर how many dots are there if there are eight rows, if there are ten rows. तो इन सब का निकालेंगे। पहले हम आर रोज के लिए कितना करेंगे वो निकालेंगे, यानी एक रो में नाइन डॉट्स हैं तो आर रो में कितने होंगे वो लिखते हैं। तो आर रोज हैं तो उसके लिए हो जाएगा, एक रो में नाइन है तो नाइन आर हो जाएगा। ठीक है, इसका आंसर नाइन आर हो गया। एट रोज के लिए नाइन इंटू एट कर देंगे, यानी कि नाइन एट जा सेवेंटी टू डॉट्स हो जाएंगे। कितने? सेवेंटी टू डॉट्स हो जाएंगे। इसी तरह से टेन रोज के लिए नाइन इंटू टेन कर देंगे तो आंसर आ जाएगा नाइन्टी। ठीक है, तो इस तरह से ये क्वेश्चन होगा। अब आगे देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, Leela is Radha's younger sister. Leela जो है राधा की छोटी बहन है। Leela is four year younger than Radha, और लीला जो है वो चार साल छोटी है राधा से। Can you write Leela's age in terms of Radha's age? क्या आप बता सकते हो लीला की एज को राधा की एज के टर्म्स में, अगर राधा की एज को एक्स माना जाए तो? चलिए इसको हम करके दिखाते हैं, तो आपको बहुत ही ईजी लगेगा और समझ में भी आ जाएगा। तो यहाँ पर हमने राधा की एज को एक्स लिख लिया है, देखो ये, और लीला की एज, लीला जो है वो फोर ईयर्स जो है अपनी बहन से छोटी है, यानी कि इसकी हमको एक्स लिखना है और इसमें से चार साल को कम कर देना है, ठीक है। तो इसकी एज जो हो जाएगी वो एक्स माइनस फोर हो जाएगी। इसको हम as it is x minus four लिख देंगे, यही इसका आंसर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, mother has made laddu. Mother ने लड्डू बनाए हैं। She give some laddu to guest and family members. कुछ उन्होंने गेस्ट और फैमिली को दिए हुए हैं। Still five laddu remains, five laddu बच गए हैं। If the number of laddu mother gave away is L, how many laddu she did she make? यानी मम्मी ने लड्डू एल बांट दिए और पाँच बच गए हैं उनके पास अभी भी। तो टोटल कितने बनाए, तो जो बांट दिए वो और ये जो बचे हुए ये ये सारे जोड़ दो, यही तो बचेगा ना। तो इसका आंसर हो जाएगा सीधे सीधे एल प्लस फाइव। तो मम्मा ने लड्डू बांटे हैं एल, लड्डू बचे हैं पाँच, कुल कितने बनाए थे इसको लिखेंगे एल प्लस फाइव, ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा। अब लास्ट आंसर क्वेश्चन देखिएगा, orange are to be transferred from larger box to smaller box. When a large box is emptied, जब बड़ा बॉक्स खाली हो जाता है तो the orange from it filled two smaller boxes, तो दो छोटे बॉक्स को भर देता है और टेन ऑरेंज बच जाते हैं बाहर। If the number of orange in small box are taken to be x, तो number of orange in the larger box, बड़े बॉक्स में कितने ऑरेंज थे, यानी कि छोटे बॉक्स में इसमें भी एक्स आ रहे हैं और दूसरा एक बॉक्स और बना रहा हूँ यहाँ पर, इसमें भी एक्स हैं और उसके बाद दस बचे हुए हैं। तो कुल मिला के ये सारे के सारे ऑरेंज जो थे ये एक बड़े से बॉक्स में रखे हुए थे। यही तो बोला ना कि दो स्मॉल बॉक्स और दस बचे हुए मिला के सारे के सारे इस बड़े बॉक्स में थे। तो इसका हम कैसे लिखेंगे, तो इसको भी देख लीजिए, एक बॉक्स में एक्स तो दो बॉक्स में दो एक्स, तो वन बॉक्स में ऑरेंज थे वो थे कितने, एक्स लेना है, यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है। तो वन बॉक्स में एक्स, टू बॉक्स में हो जाएंगे टू एक्स, है ना, टू बॉक्स में टू एक्स। तो टोटल ऑरेंज कितने हुए, टू एक्स तो वो भरे हुए और टेन बचे गए थे एक्स्ट्रा, तो टू एक्स प्लस टेन इसका फाइनल आंसर हो जाएगा, है ना, कितना इजी। चलिए अब लास्ट क्वेश्चन देखते हैं इलेवन वाला।
क्वेश्चन 11 कह रहा है look at the following matchstick patterns of squares, the squares are not separate, two neighbouring squares have common matchsticks, observe the pattern and find the rule that give the number of matchsticks in terms of the number of squares. तो यहाँ पर भी हमको रूल निकालना है। तो यहाँ देखो ये मैचस्टिक से स्क्वायर बना हुआ है, तो यहाँ पर 4 मैचस्टिक चाहिए, यहाँ पर ये 4 तो ये हो गई, 1 2 3 ये हो जाएगी, यानी कि 4 प्लस 3। यहाँ पर 4 ये और 2 3 1 2 3, हर बार में 3 3 बढ़ता जा रहा है। आप जैसा कि पैटर्न को ऑब्जर्व कर पा रहे हो, हर बार में 3 3 बढ़ता जा रहा है। अगर हम ये मैच स्टिक हटा के बात करें ये वाली सब में से, सारे बॉक्सेस में से, तो ये सी का पैटर्न बन रहा है। सी में 1 2 3 मैच स्टिक होती है तो 3 सी हो जाएगा और एक एक्स्ट्रा है। तो यहाँ पर जो रूल बनेगा हमारा, ये 1 प्लस 3 कर दो, यहाँ पर 1 प्लस 2 इंटू 3 हो जाएगा, यहाँ पर 1 प्लस 3 इंटू 3, इसमें 1 प्लस 4 इंटू 3, है ना। तो हर बार ये 3 तो फिक्स है, ये एक नंबर ये बढ़ता जा रहा है, ये नंबर बढ़ता चला जा रहा है। तो इसको हम रूल के रूप में लिख लेंगे, बहुत ही सिंपल तरीका है। जैसे कि सी का रूल कितना था, लेटर सी का रूल था हमारा 3 इंटू एन, है ना, ये 3 इसका रूल हो जाएगा और इस हर बार में एक मैचस्टिक एक्स्ट्रा है तो प्लस 1, तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो थ्री एन प्लस वन हो जाएगा। पैटर्न ऑफ सी का रूल हो जाएगा, आ, में हमने 1 ऐड कर दिया है, तो ये आंसर थ्री एन प्लस वन इसका हो जाएगा। अब इसका एक क्वेश्चन ये देखो, यहाँ पर, यहाँ पर इसमें 3 मैचस्टिक चाहिए, यहाँ 3 प्लस 2, यहाँ पर 3 प्लस 2 और 2, 3 प्लस 2 2 2, तो यहाँ भी वही है, यहाँ भी हम एक मैचस्टिक को अगर हटा दें तो यहाँ पर हमें रूल we वाला, ये जो रूल हमने आपको बताया था टू एन वाला, तो ये वाला फॉलो हो जाएगा, यानी कि 1 बॉक्स के लिए 2 प्लस 1 हो जाएगा, इसके लिए, अ, 2 इंटू टू प्लस वन, इसके लिए 2 इंटू थ्री प्लस वन, इसके लिए 2 इंटू फोर प्लस वन, है ना। ये रूल हमारा बन रहा है सब में से, 2 मैचस्टिक प्लस एक एक्स्ट्रा, इसीलिए हम यहाँ पर प्लस वन कर रहे हैं। तो ये वी का रूल है, तो रूल इसके लिए हो जाएगा, क्या हो जाएगा, टू एन प्लस वन, यहाँ भी हमारे पास एक मैचस्टिक एक्स्ट्रा हो रही है। तो इसी के साथ ही एक्सरसाइज आपकी समाप्त होती है। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा, आप हमारे इस चे-, अ, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, शेयर और सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। ओके, आज के लिए इतना ही, थैंक यू।